हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। फाइनली बिहार इंजीनियरिंग का जो फॉर्म ऑनलाइन है वो स्टार्ट हो चुका है। ठीक है स्टूडेंट, जो भी स्टूडेंट जेई मेंस का एग्ज़ाम दिए हैं, अगर उनका कम परसेंटाइल है, ठीक है, अगर 90 से कम परसेंटाइल है, अगर 90 से ऊपर परसेंटाइल है आपका, तो आपको ट्रिपल I T जिफ्टीज जो है उस वो ट्राई करना है। ठीक है, अगर 90 परसेंटाइल से कम है तो आपको बिहार इंजीनियरिंग कॉलेज में जो है एडमिशन मिल जाएगा। ठीक है, फॉर्म कैसे ऑनलाइन करना है, फॉर्म के बारे में सारा प्रोसेस और काउंसलिंग से रिलेटेड सारा इन्फॉर्मेशन जो है हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे स्टेप बाय स्टेप जो है वो फॉर्म ऑनलाइन करना है। ठीक है, जब आप बीसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे तो देख सकते हैं ये फॉर्म ऑनलाइन का जो इम्पोर्टेंट डेट्स है। ठीक है, फॉर्म ऑनलाइन आज से स्टार्ट हो चुका है। फॉर्म ऑनलाइन का लास्ट डेट है 9 तारीख को तो, ठीक है, नौ नौ सितंबर तक आप फॉर्म ऑनलाइन कर सकते हैं। देन आपको पेमेंट करना है। अगर आप अनरिजर्व बीसी कैटेगरी के हैं तो आपको बारह सौ रुपया फॉर्म ऑनलाइन फ़ी पे करना है। अगर आप किसी कैटेगरी से हैं डिसेबल कोटा एस सी एस टी तो छः सौ रुपया अप्लीकेशन फ़ी जो है वो आपको पेमेंट करना है। ठीक है, काउंसलिंग का डेट जो है वो अभी नहीं दिया गया है। ठीक है, मेरिट लिस्ट रैंक कार्ड जो है वो ग्यारह तारीख को आएगा। देन उसके बीस से पच्चीस दिन के बाद काउंसलिंग जो है वो स्टार्ट होगी। ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आप फॉर्म ऑनलाइन के लिए यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन फॉर ugeac पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद एक नया विंडो जो है वो ओपन होगा। ठीक है, यहीं से फॉर्म ऑनलाइन होगा। जो भी स्टूडेंट फॉर्म ऑनलाइन करवाना चाहते हैं या काउंसलिंग के लिए कांटेक्ट करना चाहते हैं तो हमारे एक्सपर्ट की टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं पेड काउंसलिंग के लिए। पेड काउंसलिंग में आपको कुछ भी नहीं करना है। मिस जब तक काउंसलिंग चलेगी हमारी एक्सपर्ट की टीम जो है वो आपसे कांटेक्ट में रहेगी और 99% जो हैगा वो आपका सीट अलॉटमेंट हो जाएगा। और अच्छे से अच्छे कॉलेज में जिन स्टूडेंट का ज़्यादा परसेंटाइल है वो तो एडमिशन हो जाएगा उनका, जिनका लेकिन कम परसेंटाइल है उनको एक बेस्ट काउंसलिंग की ज़रूरत है। ठीक है, तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं हमें अपने रैंक कार्ड के साथ और पेड काउंसलिंग सपोर्ट लेकर के सारा इन्फॉर्मेशन जो है वो ले सकते हैं। पेड काउंसलिंग सपोर्ट में आपको मिस काउंसलिंग के बाद भी किसी कॉलेज में सीट खाली रहता है तो उसमें भी मौका मिलेगा आपको एडमिशन लेने का, डायरेक्ट एडमिशन लेने का। ठीक है, उसके बाद मैं इसलिए कहता हूं कि काउंसलिंग सपोर्ट लेना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि क्या होगा ना कि सिर्फ फर्स्ट राउंड में जो होता है वो चॉइस फिलिंग होता है, सेकेंड राउंड और थर्ड राउंड में आपको चॉइस फिल करने का जो मौका होगा ना वो नहीं मिलेगा। अगर फर्स्ट राउंड में सीट नहीं मिला तो सेकंड थर्ड राउंड थर्ड राउंड जो होता है वो उसमें सीट मिलने के चांसेस कम होते हैं। तो आपको इस चांस को नहीं गंवाना है और पेड काउंसलिंग सपोर्ट लेकर के आपको जो है वो काउंसलिंग करवाना है और 99% सीट जो है वो आपको अलॉट होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको जाना है। ठीक है स्टूडेंट, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।